गवर्नमेंट जो है वो इलेक्शन में इतनी भीड़ करवा ली, इलेक्शन में कोरोना नहीं था, मॉल में कोरोना नहीं है, बाज़ार में कोरोना नहीं है, लेकिन जो बच्चे जिनका बोर्ड का EXAM है, जिन्हें अभी आई I T और मेडिकल के EXAMINATION देने हैं, उन बच्चे लोगों के लिए कोरोना चल रहा है। सब
दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को लेकर स्थिति स्पष्ट कर दी गई है और सभी अटकलों पर विराम लगाते हुए यह बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि परीक्षाएं ऑनलाइन नहीं होंगी और यह परीक्षा केंद्रों पर ही होगी, लेकिन छात्र असमंजस की स्थिति में है क्योंकि कोरोना के संकट काल में ऑनलाइन पढ़ाई उनकी जरूरतों को पूरी नहीं कर पाई, जिसके कारण छात्रों की तैयारी अधूरी है और आगे की पढ़ाई के लिए इस आधार पर अपने को अधूरे मानते हैं। शिक्षा मंत्री डॉक्टर RAMESH POKHARIYAL निशंक का एक ट्वीट सामने आया है जिसमें उन्होंने विद्यार्थियों की शंका का समाधान कल यानी दस दिसंबर को दिन में दस बजे करने की बात कही है। लेकिन कोरोना संक्रमण काल में बच्चों को कई तरह की समस्या पढ़ाई के संदर्भ में सामने आ रही है। इस पर शिक्षक अमरदीप झा गौतम ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
बैठा के सामने तरीके से बैठ के पढ़ाए नहीं है। स्कूल वाले लोगों ने भी ऑनलाइन क्लासेस बच्चे लोगों के लगाए, लेकिन सबका फीडबैक तो यही है कि बच्चों की पढ़ाई उस तरह से नहीं हो पा रही है। बच्चे भी नीरस महसूस करने लगे क्योंकि बहुत लंबा समय खींचा गया। गवर्नमेंट जो है वो इलेक्शन में इतनी भीड़ करवा ली, इलेक्शन में कोरोना नहीं था, मॉल में कोरोना नहीं है, बाज़ार में कोरोना नहीं है, लेकिन जो बच्चे जिनका बोर्ड का EXAM है, जिन्हें अभी आई I T और मेडिकल के EXAMINATION देने हैं, उन बच्चे लोगों के लिए कोरोना चल रहा है। सरकार को यहाँ भी कोई एक समीक्षा करके, मीटिंग करके कोई एक प्रारूप तैयार करना चाहिए था, दिशा निर्देश देना चाहिए था, क्लासों को चलाना चाहिए। अभी गार्जियन पे प्रेशर इतना ज़्यादा है, गार्जियन को समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या करें, क्योंकि बच्चों में हताशा, निराशा है, बहुत डिसअपॉइंटिंग फील करते हैं वो कि हमारे अंदर तैयारी नहीं है, हम तो रिजल्ट मेरा ख़राब हो जाएगा। तो ऐसी परिस्थिति में जब एक सुलझा हुआ निर्णय लेने के बजाय एक अंधी अंधे कुएं में फेंक देने वाली स्थिति कर दी गई है, तो आप EXAMINATION क्यों ले रहे हैं बच्चों का? आप EXAMINATION बिल्कुल ना लें। और आप जब ने तैयारी बच्चों ने नहीं की और EXAM देने जाएंगे तो फ्रस्ट्रेट होंगे, और उनके फ्रस्ट्रेशन का दिक्कत तो बहुत कुछ हो सकता है, बहुत तरह की अप्रिय घटनाएं हो सकती हैं जो बच्चे तनाव में कर लेते हैं या कर सकते हैं। तो क्या इन चीज़ों के लिए आ, सरकार के पास कोई योजना है? क्या सरकार ने शिक्षा को राजनीति के अंतर्गत डाल दिया है, या कोरोना के लिए सिर्फ शिक्षा ही जिम्मेदार है, या सिर्फ एजुकेशनल प्लेसेस पे ही कोरोना के संक्रमण की बात है? इसका तो यही मतलब है कि एजुकेशन में ही सिर्फ कोरोना है।